क्या आपके भी हाथ और पैरों का कलर आपके फेस से मैच नहीं करता? वो काफ़ी डार्क नज़र आते हैं, उन पर टैनिंग हो गई है। इन सबको रिमूव करने के लिए आज एक ऐसे DIY को शेयर करने वाली हूँ जिसके पहली बार के इस्तेमाल से ही आपको फ़र्क नज़र आने लगेगा। आपके हाथ, आपके पैर, आपके गर्दन, कोहनी, ये सारे बिल्कुल आपके फेस की तरह ग्लो करने लगेंगे, उनमें एक शाइन सी आ जाएगी।
Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम shilpi है। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं आप लोग के साथ ढेर सारे होम रेमडीज़ को शेयर करती हूँ, मेकअप को शेयर करती हूँ। तो आज मैं इसी तरह आप लोग के साथ एक ऐसे होम रेमडी को शेयर करने वाली हूँ। इसको लाइट करने के लिए, उस पर ग्लो के लिए हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं, लेकिन साथ-साथ अपने हाथों और पैरों की भी देखभाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज का ये जो होम रेमडी है वो हाथों और पैरों के लिए है। तो चलिए अपने फेस के साथ साथ क्यों ना अपने हाथों, अपने पैरों को, अपने गर्दन को और अपने कोहनों को भी चमकाया जाए। तो आज का इस रेमडी को आपको कहीं से भी मार्केट से कुछ भी खरीद के लाने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपको सारे प्रोडक्ट घर पे आसानी से मिल जाएंगे और आप इसे जब चाहे तब इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे हफ्ते भर के लिए बनाकर स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। पैक को आप अपने फेस पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपका फेस नॉर्मल है तो। अगर सेंसिटिव है तो फिर इसे आप ट्राई नहीं कीजिएगा, आप अपने हाथों और पैरों पे ही इसे अप्लाई कीजिएगा।
तो इस DIY के लिए मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है चावल के आटे का। इसके लिए आप किसी भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप रेगुलर घर पे यूज़ करते हो। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये काफ़ी महीन होना चाहिए, बिल्कुल पाउडर की तरह इसे तैयार करना है, वरना जो घर पे हम लोग तैयार करते हैं वो आपको स्क्रब की तरह तैयार मिलेगा। ये आपको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में तैयार करना है। तो कोशिश करिए आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं या फिर आप बाहर से भी इसे ख़रीद के इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए ये बिल्कुल बारीक सा है और पाउडर फॉर्म में है। चावल हमारे फेस के लिए, हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए मैंने यहाँ चावल के आटे का यूज़ किया है। चावल का आटा मैंने यहाँ तीन चम्मच लिया है। मैं इस क्रीम को दो से तीन दिन के लिए तैयार कर रही हूँ। अगर आपको क्वांटिटी बढ़ाना है तो आप इससे ज़्यादा भी बनाकर एक सप्ताह के लिए स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। चावल का आटा मैंने तीन चम्मच ले लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दही। दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो हमारे स्किन को टोन करने में मदद करता है और हमारे फेस की स्किन को ये टोन करता है, तो हाथों के भी स्किन को ये टोन करेगा। दही हमारे स्किन को गोरा बनाता है, चमकदार बनाता है और ये छोटे-छोटे फाइन लाइन रिंकल्स वगैरह को भी रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो दही हम यहाँ पे दो चम्मच ले लेंगे।
आपकी दही यहाँ खट्टी होनी चाहिए। खट्टी दही जो होती है वो हमारे स्किन के लिए और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे स्किन कॉम्प्लेक्शन को बढ़ाता है और दाग धब्बों को भी रिमूव करता है। आप यहाँ पे दही की जगह पे नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा इंग्रेडिएंट्स में मैंने यहाँ पे चीनी ली है। चीनी आप पिसी वाली भी ले सकते हैं या फिर आप खड़ी चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चीनी हमें एक चम्मच यहाँ पे लेना है। अब सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है आपस में। इसमें हमें पानी ऐड नहीं करना है। इसे मिक्स करने के लिए हम दही का ही इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको दही कम लग रहा है तो आप इसमें और थोड़ी सी दही को ऐड कर सकते हैं। आप अपने घर पे मौजूद कुछ ही चीज़ों की मदद से एक नेचुरल फेस पैक को तैयार कर सकते हैं। इसमें यूज़ होने वाली ज़्यादातर चीज़ें जो होती हैं वो आपको किचन से आसानी से मिल जाती हैं। साथ ही घर पर बनाए गए फेस पैक में ना ही केमिकल होता है, सारी आपको चीज़ें घर पे मिल जाती हैं और घर की चीज़ें होती हैं जो कि हमारे फेस के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं और बिल्कुल भी हमारे फेस को हार्म नहीं पहुंचाती हैं। जब कभी हम मार्केट से कोई भी क्रीम या मसाज क्रीम अपने हाथों के लिए, पैरों के लिए या फिर अपने फेस के लिए लाते हैं, उसमें कुछ ना कुछ केमिकल वगैरह ज़रूर होता है। कई बार हमारे फेस को सूट भी करता है जो, और कई बार हमारे फेस को सूट नहीं करता है, जिसकी वजह से हमें काफ़ी दिक्कत होती है। ऐसे में आप इस तरह से DIY करके क्रीम या फिर फेस पैक को तैयार कर सकते हैं। इसमें हम एक चम्मच एलोवेरा जेल को ऐड कर देंगे। यहाँ मार्केट वाली एलोवेरा जेल लेनी है आपको। आप कोई भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं एलोवेरा जेल, लेकिन वो मार्केट वाली ही होनी चाहिए। एलोवेरा जेल गहराई से हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करता है, सनबर्न और डार्क स्पॉट को भी दूर करता है और समय से आने वाले एजिंग साइन को भी ये कम करता है। झुर्रियाँ वगैरह सभी को ये धीरे धीरे रिमूव करता है। लेकिन अगर आपको एलोवेरा जेल सूट करता है तो ही इसे यूज़ करें। मेरी स्किन को एलोवेरा जेल डायरेक्ट नहीं सूट करता है, इसलिए मैं किसी भी DIY फेस पैक या फिर स्क्रब वगैरह में मैं इसे डालकर यूज़ कर लेती हूँ, क्योंकि ये हमारे फेस के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। अब इस क्रीम में मैं एसेंशियल ऑयल का यूज़ करूँगी। ये एसेंशियल ऑयल आपको आसानी से ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी शॉप में मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ ऑरेंज एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल किया है, जो कि फेस के लिए फ़ायदेमंद होता है। आप इसे डायरेक्ट फेस पे अप्लाई नहीं कीजिएगा। कभी आप DIY फेस पैक तैयार कर रहे हैं उसमें आप इसे डालकर, और इसकी कुछ बूंदें ही काफ़ी होती हैं, तो मैंने यहाँ दो से तीन बूंद ही इस्तेमाल किया है। ये ऑयल हमारे फेस के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये एजिंग साइंस कम करता है, झुर्रियाँ वगैरह को दूर करता है, फाइन लाइंस छोटे-छोटे जो होते हैं उन्हें रिमूव करता है, ब्लैक हेड्स की समस्या है तो उसे भी दूर करता है ऑरेंज ऑयल स्किन को में कसाव लाता है। ये हमारे स्किन के ओपन पोर्स को कम करता है और हमारे फेस पे एक ग्लो लाता है। तो ये हमारे फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो लीजिए हमारा जो ये फेस पैक है, जो हमारा क्रीम है, वो रेडी हो चुका है। अब इसे आप अप्लाई कर सकते हैं अपने हाथों पे, अपने पैरों पे, आपके गर्दन या फिर कोहनी वगैरह जो डार्क हो गए हैं उन पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसे रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। इसे अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी, आपको एक बार के इस्तेमाल से फ़र्क नज़र आने लगेगा। आपका जो स्किन है उसका कॉम्प्लेक्शन बढ़ जाएगा, आपका जो स्किन है उसमें एक ग्लो सा आ जाएगा, चमक आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से आपको मसाज करते हुए इस क्रीम को अप्लाई करना है। कम से कम आपको पाँच से दस मिनट तक इसी तरह से मसाज करना है और फिर आपको इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही हाथों पे, पैरों पे, गर्दन पे रहने देना है। आप जहाँ भी इसे अप्लाई कर रहे हो। देखिए जहाँ जहाँ हमारे जो कलर है स्किन का वो डार्क हो जाते हैं, उसे अच्छी तरह से वहाँ मसाज करना है, क्योंकि ये जो डेड स्किन है उसे भी रिमूव करता है। ये देखिए आपको फ़र्क नज़र आने लगा होगा। पहले मेरे हाथ कैसे थे और इस अभी देखिए इसके इस्तेमाल से मेरे हाथ कैसे हैं। ये DIY क्रीम बहुत ही कारीगर है और आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग को इससे क्रीम से कितना फ़ायदा हुआ। मैंने अपने हाथों पे इसे अप्लाई किया है और देखिए एक ही बार के इस्तेमाल से मेरे हाथ का कलर कैसे चेंज हो गया है। तो इस क्रीम को आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को अगर पहली बार देख रहे हो, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय।